दोस्तों, आज मेरी किचन में आप सभी लोगों का स्वागत है। देखिए, आज मैं बनाने जा रही हूँ पालक का कड़ी। आज सोचा अब पालक का सीज़न निकलने वाला है तो सोचा थोड़ी सी आपके साथ palak ki kadhi की वीडियो शेयर की जाए। और ये घर की पालक है तो एकदम फ्रेश पालक है तो सोचा आज आपके साथ इसकी भी वीडियो शेयर कर दें, क्योंकि लास्ट चल रहा है फरवरी में और मार्च तक, आधी मार्च तक ये पालक बिल्कुल ख़त्म हो जाती है फ्रेश आना। तो सोचा आज इससे ही आपको कुछ नया बताया जाए। तो देखिए, मैंने पालक के डंठल को अलग तोड़ के रख दिया, साथ में धो के अच्छे से चलनी में रख दी है। जब तक क्या है उसका पानी एकदम निकल जाएगा। तो मैंने ले लिया एक इसमें दही और इसी हिसाब से मैं डाल दूँगी पानी। और दही मेरा एकदम घर का है तो एकदम गाढ़ा है तो मैं इसमें पानी ज़्यादा डालूँगी। अगर आपका दही से नहीं, अगर आप छाछ से बना रहे हो तो पानी बिल्कुल यूज़ मत कीजिए। और दही बिल्कुल खट्टा नहीं होना चाहिए, वरना हमारी कढ़ी में थोड़ा सा टेस्ट अच्छा नहीं आता। तो ये देखिए, साथ में ही मैं डाल दूँगी हल्दी और धनिया सूखा एक चम्मच पाउडर और साथ में लाल मिर्ची। और इन सबको मैं अच्छे से अभी नहीं, अभी मैं इसमें बेसन डालूँगी ना, उसके साथ ही मैं अच्छे अच्छे से इसको फेंट लूँगी। तो ये देखिए, मैंने डाल दिया है दो चम्मच बेसन। मैं ज़्यादा गाढ़ी कढ़ी नहीं बनाऊँगी थिक वाली, क्योंकि हमारे यहाँ तो पतली खपती है। अगर आप थोड़ी सी थिक खाते हो तो आप दो की जगह चार चम्मच भी डाल सकते हो, तो इसी से आपकी कढ़ी एकदम थिक हो जाएगी। लेकिन हमारे घर पतली सी थोड़ी खपती है ना, तो साथ में चावल बनाऊँगी। और ये देखिए, मैंने अच्छे से डाल दिया और ये रई से मैं अच्छे से चला दी हूँ। मैंने थोड़ा सा डाल दिया है और पानी, क्योंकि दही ज़्यादा गाढ़ा है ना एकदम। और अच्छा घर के, घर का दूध है तो दूध से भी अच्छा दही, और बाहर से लेके आना तो उस दही में मज़ा नहीं आता। तो ये देखिए, मैंने अच्छे से इसको करची, वो क्या बोलते हैं, रई से कर दिया है अच्छे से, इसमें लम्स वगैरह नहीं है। और साथ में मैंने ये मिर्ची काट के रख दी है तीन चार, और साथ में सूखी मिर्ची को भी मैंने अच्छे से तोड़ लिया है। और ज़्यादा मसाले का यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि कढ़ी तो सिंपल तरीके से ही अच्छी लगती है। आप किस तरह से खाते हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और साथ में जो मैंने पालक को अच्छे से धो के रख लिया था ना, वो अब अच्छे से पानी उसका निकल गया है। तो मैंने इसको अच्छे से कर दिया है साफ। और इसी जगह पर मैं अच्छे से पालक को काट के रख लूँगी। और ये देखिए, मैं हमेशा ऐसे ही काटती हूँ, क्योंकि मुझे ना ऐसे ही काटना आता है। तो मैं इसी पे रख के धनिया पालक सब चीज़ को अच्छे से काटती हूँ। और ये देखिए, मैंने पालक को अच्छे से काट लिया है। अब काटने के बाद आइए हम कढ़ी को अच्छे से बनाना स्टार्ट करते हैं। और साथ में मैंने ले लिया है थोड़ा सा जीरा और थोड़ा से रई। आप चाहो तो थोड़ा सा हींग भी डाल सकते हो, लेकिन मेरे पास हींग नहीं है। तो ये देखिए, मैं बस इतना ही यूज़ करूँगी, उसके अलावा कुछ भी नहीं डालूँगी। तो देखिए, तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है।
तो इसी के साथ डाल दिए मैंने रई और जीरा। ये ये रई को अच्छे से चटकने देते हैं। और ये देखिए रई मेरी अच्छे से चटक रही है और जीरा भी अच्छे से भुज गया है। तो मैं इसी स्टेज पर डाल दूँगी हरी मिर्ची और जो सूखी मिर्ची रखी थी ना लाल वाली, वो आप चाहो तो इसमें थोड़ी सी हींग का भी उपयोग कर सकते हो, उससे भी हमारा फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, मेरे पास थी नहीं तो मैंने बिल्कुल डाली नहीं है। और मैं नमक का उपयोग अभी बिल्कुल भी नहीं करूँगी। आप नमक ना बिल्कुल लास्ट में डालना, चाहे कढ़ी हो या दही के आलू कुछ भी हो, इनमें अपन नमक डालेंगे ना तो हमारे कढ़ी का फटने का डर होता है। तो आप प्लीज़ नमक का यूज़ बिल्कुल मत कीजिए। और ये देखिए मैंने डाल दी है कढ़ी, अब मैं इसको अच्छे से चलाती रहूँगी क्योंकि चलाना भी ज़रूरी है, नहीं चलाएँगे तो भी हमारी कढ़ी बिल्कुल फट जाएगी। अब इसमें अच्छे से उबाल आ जाएगा, उसके बाद मैं डालूँगी पालक। ये देखिए अब मैं अच्छे से इसको चलाती रहूँगी। आप कलर देखिए कितना प्यारा कलर आया है। और palak ki kadhi बहुत टेस्टी बन के तैयार होती है। आप भी एक बार मेरे कहने पर बनाइए ज़रूर, चाहे आप बाज़ार से मंगा के बनाइए, पर इस टाइम सीज़न है पालक का तो हमको पालक खानी भी चाहिए क्योंकि पालक हमारे शरीर के लिए बहुत सेहतमंद है। तो इसलिए दोनों काम हो जाते हैं। मैं पालक से बहुत चीज़ें बनाती हूँ क्योंकि पालक मुझे बहुत अच्छी लगती है। और ये देखिए कढ़ी मेरी में अच्छे से उबाल आ गया है तो मैंने डाल दिया ये पालक। जो पालक रखी थी ना वो वाली काट के, बस उबाल आने के बाद आप अच्छे से डाल दीजिए पालक। अब आराम से इसको आराम से कढ़ी को उबलने दीजिए। और देखिए फिर कढ़ी बन के हमारी कितनी अच्छी तरह से तैयार होती है। और हाँ, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और सब्सक्राइब तो चैनल को ज़रूर कर लीजिए और लाइक वो अच्छी ना लगे तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपको नई नई रेसिपी देसी स्टाइल में मिलेंगी देखने को। ये देखिए कढ़ी हमारी कितनी अच्छे से बॉयल हो चुकी है। तो मैं अब इसी स्टेज पे बस नमक डाल दूँगी। पहले नमक मैंने बिल्कुल भी नहीं डाला, तो आप ना बिल्कुल लास्ट में नमक को डाला। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हो, कितना खाते हो कितना नहीं, क्योंकि नमक का तो कोई टेस्ट नहीं है, कोई कम खाता है कोई ज़्यादा खाता है, तो आप उसके। और ये मैंने धनिया को अच्छे से काट के रख लिया था, उसी बर्तन में जो मैंने कढ़ी को रखा था ना दही के साथ, उसी में मैं रख दूँगी अच्छे से। ये देखिए कलर देखिए, और इतनी अच्छी बन के खुशबू तो इतनी अच्छी आ रही है कि आप यकीन नहीं करोगे। साथ में मैंने चावल भी बनाए, लेकिन चावल की मैंने वीडियो नहीं डाली है। और बस अब मैं लगा दूँगी टिफ़िन बच्चे के लिए, क्योंकि मैं सुबह के टाइम बना रही हूँ, तो मैंने रख दिया ये कढ़ी और साथ में रख दी है दो रोटी। ये बहुत अच्छी है सेहत नाश्ता वगैरह से ये बहुत अच्छी है। Okay bye bye.